नमस्कार दोस्तों इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप Amazon customer service से बात करना चाते हैं या order से related issue के बारे में या फिर किसी query के बारे में आप जानकारी प्राप्त करना चाते हैं Amazon customer service से तो आप कैसे बहुत ही आसानी से कर सकते हैं तो इस वीडियो में मैं पुरी जानक customer service से बात करना चाते हैं तो यह आप कैसे बहुत ही आसानी से कर सकते हैं तो इसके लिए मैं Amazon application open करता हूं और Amazon application open करने के बाद मैं आपको बताता हूं कि आपको Amazon customer service से बात करने के लिए क्या करना पड़ेगा तो सबसे पहले मैं आपको example के तौर पर एक चीज़ दिखाता और मैं आपको फिर बताता हूं कि आपकी इस तरह से बात कर सकते हैं Amazon customer service से तो यहाँ पे जो मेरा order था यह तीन फरवरी का था और जो मेरे पास पहुंचने वाला था यह 9 तारीक के डेटे में ना पहुंचने के वज़ाए यह दो दिन डिले हो गया और आज 11 तारीक हो गया तो अब मैं चाहता हूं कि customer service से बात करना कि अखिर क्या issue आई जिसके कारण मेरा product time से deliver नहीं हुआ और delay हो गया तो इसके लिए आपको क्या करना है इस तरह के issue को लेके Amazon customer से जानकारी पाने के लिए आपको three line पे click करने के बाद आपके सामने इस तरह का homepage आ जाएगा तो जै आपको नीचे के तरह कुछ आने के बाद यहां पर आपको यहां पर click करना है तो जैसे ही आप customer service पर click करते है तो आप आपके सामने इस तरह का homepage आ गया, अब आपको simply क्या करना है, आपको नीचे के तरह आना है तो जैसे आप नीचे आते हैं तो यहां पर chat with us और talk with us दो option मि मतलब है आप उनसे चैट करके अपने इसू को अपने इसू के बारे में जानकारी प्राप्ट कर सकते हैं आप तो अभी आपको ये सामने कुछ पुर्चस आएंगे तो अब आपका जो इसू है वो किस टॉपिक से लिड़े कोई और है या क्या है तो यहां पर बहुत सारे जायेंगे जैसा मेरा ओर्टर है तो मैंने फ़र्स्ट वाले पर क्लिक किया अब यहां पर भी आप से आएंगे आप की जो मदद है एमेजन कस्टमर सर्विस की सफ़कार से कर सकते हैं तो यहां पर कई तो आप से आजाएंगे जैसे ओर्डर से लिड़ेटेड या इंसल तो मैं यह जानना चाहते हूं मेरा ओडर कहा है और मेरे पास कब तक आए तो मैं ओडर पे मैंने क्लिक किया अप क्लिक करने के बात क्या करना है आपको कॉन्टीनून customer service पे क्लिक करना जैसे ही आप कांटीनून में customer service से बात करना चाहते हैं तो यहाँ पर select कर लिजिए फेले language तो मैं हिंदी में चाहता हूँ तो हिंदी में कर दिया अगर आप किसी दूसरी language में चाहते हैं तो यहाँ पर डेल सारे language मिल जाते हैं आप उसको पहले select कर लिजिए उसके बाद जैसे ही आप select करेंगे तो यहाँ पर आपका numbers होगा उसके बाद आपको क्या करना call me now पर click कर देना है जैसे ही आप call me now पर click करेंगे तो आपके पास just Amazon customer service से call आएगा और फिर आपको बात करना पड़ेगा अपने जो भी issue है उसके बारे में वो आपको बता देंगे क्या हुआ और आपको क्या कैसे करना है